एक बार फिर आप सभी व्यूअर को मेरा नमस्कार, आदाब एवं सत श्री अकाल। मैं Dr. Vijay Verma और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Vet Healthcare। आज हमारे चैनल के जितने भी हमारे न्यू वेटनेरियन हैं, जो फील्ड में आए हुए हैं, जब वो फील्ड में जाते हैं तो उनको कैटल, बफेलो, सीप, गोट सामान्य तौर पे ये आपको देखने को मिल जाता है, लेकिन pig का केस ऐसा होता है जो आपको बहुत रेयर देखने को मिलता है। तो आज का जो हमारा पूरा वीडियो है, एक pig फार्म पे मैं गया हूँ, वहाँ पे ऐसा हुआ है कि एक वीक के अंदर लगभग उसके 60 से 70 एनिमल्स की डेथ हो गई है। और ये जो एनिमल्स की डेथ हुई है, इनकी जो उम्र है 30 से लेकर के 40 दिनों के बीच में हुई है। तो आज के वीडियो में हम आइए सबसे पहले जो पशुपालक से हमारी वार्तालाप हुई है उसको अच्छे से सुनते हैं और काफ़ी चीज़ें आपको निकल के आ जाएगी कि एक्चुअली में इस केस में टोटल का टोटल मैनेजमेंट डिस्टर्ब हुआ है। अगर इसका मैनेजमेंट प्रॉपर होता है तो इसके फॉर्म पे इतनी कैजुअलिटी नहीं होती।
इनको सबसे पहले क्या समस्या आ रही थी?
समस्या भी है, पहले है कि का नाम मतलब खुर में पाक जाता है, खुरपका जैसी बीमारी है।
नहीं नहीं, इस केस में जो आपके मरे हैं जितने, ल- कितने मरे हैं?
अब मरे हैं बच्चे बच्चे लगभग साठ के करीब में लगभग हो ही जाता है।
कितने बच्चे मरे हैं? साठ मर चुके हैं।
हाँ।
कितने दिन के अंतराल में?
हफ्ता दिन नहीं भाई।
हफ्ता भर में साठ बच्चे मर गए हैं।
हाँ।
कितनी उम्र रही होगी उनकी?
पैंतालीस दिन, पचास दिन, तीस दिन।
पैंतालीस, पचास, तीस दिन।
हाँ।
तो उसमें कोई लक्षण मिल रहा था कि क्या होता था?
अब लक्षण यही बच्चे का मतलब जो दूध पी रहे हैं वही अचानक ऐसे मर रहे हैं। हाँ।
मतलब दूध पीते हैं और हम्म।
अब जो दूध पी रहे हैं उसका लक्षण यही है कि दूध तत्काल पी रहे हैं, मर रहे हैं उसी में।
अच्छा, इनका दूध पी रहे हैं और उसके बाद वो मर जाते हैं।
हाँ। हाँ।
मतलब उनका पेट वोट सही रहता है?
पेट वेट सब है अच्छा, मतलब दस्त वस्त कुछ नहीं, खांसी
खांसी वांसी तो नहीं आती?
नहीं, खांसी से कुछ नहीं आवत है।
अच्छा, नाक वाक कुछ नहीं बहता है?
कुछ नहीं।
अच्छा, नाक भी कुछ नहीं बहता है।
हाँ हाँ।
मतलब एकदम नॉर्मल रहते हैं और उसके बाद वो मर जाते हैं।
चलते रहत हैं, चलते में बस गिर पड़त हैं।
अच्छा, और उसके बाद फिर उठते ना है?
हाँ। नहीं।
ऐसे बैठले मर जाता है उनके।
वैसे बैठले वहीं बैठा है, बैठे बैठे मर गए।
हाँ।
अच्छा, ये जितना मरे हैं सब इसी तरीके से मरे हैं?
हाँ, ऐसे मरी नहीं बोले।
अच्छा, खांसी वांसी भी किसी को आ रही थी क्या?
खांसी एक ठो दो ठो का आवत है अब।
अब आवत है, उनके सबका ना आवत रहा।
हाँ।
अच्छा, ये जो कल अभी मरे हैं वो कितने दिन के हैं?
अभी वही यही सब साइज हैं, साथ में सब बच्चा दिया है।
ये ये सब कितने उम्र के हैं?
अभी वाले ये बड़े वाले तो हैं दो साल तीन साल का हो गए।
हाँ, दो तीन साल के हैं ना।
हाँ।
इनको कोई समस्या तो नहीं है?
अब समस्या ये सब में है ना, यही दिक्कत है।
जैसे ये तो चलने वाली समस्या है, तो मैं देख लिया कि ये चल नहीं पा रहे हैं सही से, नहीं तो सामान।
हाँ। अब खा नहीं रहे हैं बराबर, मतलब कुछ नहीं खा रहे हैं उसमें।
हाँ, अच्छा, खा एकदम से नहीं रहे हैं। कितने बच्चे हैं इस तरीके से इसमें?
अब इस समय तो पंद्रह बीस बच्चा बचा हुई हैं।
कुल बच्चा मर गए।
हम्म,
हाँ, तीस पैंतीस बच्चा मर गए।
तीस पैंतीस बच्चा।
हाँ।
तीस पैंतीस दिन मतलब तीन चार दिन के अंदर में तीस पैंतीस एक ही दिन मतलब लगत मरे।
अंदरवा में मरी अकक रोजिया चार चार पाँच पाँच ठो छह छठ मरी हैं।
अच्छा।
हाँ।
ए, ये आयरन वायरन का टॉनिक कुछ चलाए थे जब वो गर्भित थी तब?
कुछ कुछ नहीं कुछ कुछ नहीं
कोई वैक्सीनेशन वगैरह कराए थे?
कुछ नहीं।
वैक्सीनेशन भी नहीं कराए थे।
दवा और कुछ नहीं कीड़ा उड़ा कुछ नहीं रहा।
केहू दवाइये नहीं बतावत है देते नहीं है।
कुछ
तो का करी अब?
इसमें देखिए मेन चीज़ जो रहता है, ज़्यादातर जितने बच्चे मरते हैं जितने बच्चे मरते हैं उसमें सबसे बड़ा जो कारण होता है वो होता है आयरन की कमी। ठीक है, आयरन की जब इनमें कमी होती है तो उनके खून में कमी हो जाती है, और जब खून में कमी हो जाती है तो एकाएक इतनी तेज़ी से मरेंगे आप जान भी नहीं पाओगे।
तो वैसे मरते हैं बाबू।
ठीक है, अच्छा उसकी पूर्ति जो होती है वो जैसे जो बच्चे बचे रहेंगे उससे पहले जब ये गर्भित रहते हैं तो उसी समय उनको दिया जाता है, ताकि उनके बच्चों में वो कमी ना आवे।
हम्म।
ठीक है
अरे बाबू ढेर दिन से राखी था सुअरियन बाकी हम ई सुअरिया नहीं रखे रहे दसियावा सुअरिया।
चाचा, ये जो ब्रीड है ना, इसको देसी जैसा अगर पालोगे तो सफल नहीं हो पाओगे। इसमें सारी व्यवस्था जो चलती है वो जब ये गर्भित होती हैं तभी से सारी चीज़ें चलना शुरू हो जाता है, तभी जाकर के इनके बच्चों में वो चीज़ें आती हैं और तभी जाकर के ये बच पाती हैं। अच्छा, यहाँ और वहाँ दोनों मिला करके कितने मर गए हैं?
वही साठ सत्तर हुई है।
साठ सत्तर मतलब दोनों जगह मिला करके हुए हैं। अच्छा, सब जो बच्चा दी थी इनकी जो मदर्स थी, कितने दिन के अंतराल पे दी होंगी?
हफ़्ता दिन दस दिन पाँच दिन।
अच्छा।
इसके फॉर्म पे जा कर के जब मैं जो उसके piglet थे उसको एग्जामिन किया, जैसा कि आप देख भी रहे होंगे उसका म्यूकस मेम्ब्रेन एकदम वाइट हो गया है। इसका मतलब इस एनिमल में ब्लड की कमी हो गई है और जैसा कि स्किन भी आप देख रहे होंगे इसकी वाइटिश हो रही है। और ये कंडीशंस तभी डेवलप होता है जब उस एनिमल में ब्लड की कमी होती है। और सामान्य तौर पर जो piglet होते हैं उसमें ब्लड की कमी तभी होती है जब उसमें आयरन की कमी होती है। पिगरी फॉर्म की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स होती है वो piglet anemia की होती है। और अगर किसी भी पिगरी फार्म का जो ओनर है अगर वो piglet anemia को मैनेजमेंट नहीं कर पाया तो समझ जाइए कि 100 परसेंट उसका जो पिगरी फार्म होगा वो फ्लॉप हो जाएगा। आगे बढ़ने से पहले यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। क्योंकि आज का वीडियो बहुत बड़ा हो जा रहा है इसलिए इसके दूसरे पार्ट में मैं आपको बताऊँगा कैसे हम piglet anemia का मैनेजमेंट करके उस piglet anemia के लिए हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। मतलब हमारा जो पिगरी ओनर है उसके प्रेगनेंसी से लेकर के और पार्चुरेशन के बाद कैसे व्यवस्था करे, कैसे एनिमल को क्या-क्या खिलाए जिसकी वजह से उसके जो piglet हैं उसमें anemia कंडीशंस डेवलप ना होने पाए। इतनी देर तक हमारे वीडियो को वॉच करने के लिए आप सभी व्यूअर का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं दूसरे दिन, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, जय भारत।